क्योंकि याद करिए जब पेपर दे रहे थे ना ऑफलाइन तो आपने कुछ मनी मन सोचा था, और जब एग्ज़ाम दे रहे थे ऑफलाइन, काफ़ी टाइम ऑनलाइन के बाद दिया, तो कुछ ना कुछ सोचा था कि इस बार तो ढंग से पढ़ाई करेंगे। चलिए, कितने बच्चे ऐसे हैं जो एग्ज़ाम इस बार फर्स्ट टाइम ऑफलाइन दिया था? ऑफलाइन देने के बाद ज़रूरी नहीं है कि हर बार सारे एग्ज़ाम ठीक हो, कुछ बच्चों के ठीक भी गए, कुछ बच्चों के कुछ एग्ज़ाम सही भी नहीं गए। तो उस टाइम पे हम खुद प्रॉमिस करते हैं खुद से कि अगले एग्ज़ाम में स्टार्टिंग से पढ़ेंगे और एक एक वर्ड पढ़ेंगे, लेकिन वो प्रॉमिस समय के साथ एक हफ्ते में ख़त्म हो जाता है। एक हफ्ते भी नहीं चलने देते, मेरे को तो लगता है एक हफ्ते से पहले ही वो ख़त्म, फिर से दोबारा वही दोबारा जो सिनेरियो था चलने लगता है। अभी सेकंड फेज एग्जाम आया, मेरे पास काफ़ी बच्चे थे सेमेस्टर फोर के, क्योंकि आप लोगों का तो सेकंड फेज का कोई था ही नहीं कि सेकंड फेज देना है जो, लेकिन सेमेस्टर फोर पे थे ना, सेकंड फेज पे थे। एग्जाम अगर कल है, एग्जाम कल है, आज बच्चा मेरे से बोल रहा है सर कॉर्पोरेट अकाउंट में कुछ ऐसा करा दो कि मैं पास हो जाऊं, और ऑनर्स वाले बच्चे जान सकते हैं कॉर्पोरेट अकाउंट क्या है, तो आज करा दो कि मैं पास हो जाऊं। काफी बच्चे थे, कुछ बच्चों ने, जो बच्चे पहले से मेरे से पढ़ रहे थे ऑनलाइन में, उन्होंने बोला सर हमने तो ऑप्ट कर लिया, सेकंड फेज देंगे अच्छे से तैयारी करके। सेकंड फेज भी अगस्त में आया, जून के बाद फिर अगस्त में जब आप लोगों का पेपर हुआ था तो वो सेकंड फेज के साथ हो रहा था, तो सेकंड फेज आया तब भी उनकी सिचुएशन वही थी। अल्टीमेटली पॉइंट अगर देखा जाए ना तो हम जो पढ़ते हैं ना एग्जाम में, जो कॉलेज का ट्रेंड सेट किया गया है, हम एग्जाम में सिर्फ जब पढ़ाई स्टार्ट करते हैं ना कॉलेज की, एक महीने पहले ही करते हैं, और उस एक महीने के पहले जो एग्ज़ाम का स्टडी स्टार्ट करते हैं उसमें हम कई बार कसम खा लेते हैं कि अगली बार ये गलती नहीं करेंगे। तो उस चीज़ को देखो, अभी आपके पास कौन सा मंथ है, देखो नवंबर स्टार्टिंग में एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे, ध्यान रखना, आ, नवंबर एंड में, नवंबर में कुछ एग्ज़ाम तो नवंबर से स्टार्ट हो जाएंगे आप लोगों के, चलो दिसंबर में गए, लेकिन क्या एक महीने एक्स्ट्रा मिलने से आप ज़्यादा पढ़ लोगे? नहीं पढ़ोगे आप। तो इसलिए अभी से अगर पढ़ के चलोगे ना कंटिन्यूसली, आपके पास चाहे कोई भी सब्जेक्ट है, इकोनॉमिक्स हो चाहे अदर सब्जेक्ट हो, लॉ हो, कंपनी एंड कंपनसेशन लॉ भी है मेरे ख्याल कुछ बच्चों के पास, तो जो भी सब्जेक्ट है भाई स्टार्टिंग से लो, बुक्स लो, टेन ईयर लो और खुद के नोट्स बनाओ, दूसरे पे डिपेंड मत रहो। जो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट जैसे income tax है, हाँ वो पढ़ रहे हो साथ के साथ हो रहा है, लेकिन इसके अंदर भी वो गलती मत करना। मैंने पहले बहुत सारी चीज़ें बताई आपको, पर्सन भी बताया, सेक्शन भी बताया, टैक्स कैलकुलेशन भी बताया। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते जाएंगे ना वैसे वैसे पीछे की चीज़ें भूलते जाते हैं। ये आपके साथ नहीं, दुनिया के हर इंसान के साथ होता है।
लेकिन कुछ इंसान उसको याद रख के आगे निकल जाता है और याद रखने का एक ही तरीका है, वो रिवीजन करता है। बस वही फर्स्ट आता है क्लास में जो रिवीजन करता है। पढ़ते सब है, चाहे जो फर्स्ट आ रहा हो चाहे टॉपर हो, पढ़ता वो भी है, पढ़ते आप भी हो, फर्क इतना है वो रिवीजन करता है बस। तो ये चीज मान के चलो कि पिछला ना आप जब भी पेज है ना, आप फटाफट से रिवीजन कर लिया करो उसको आने से पहले, एटलीस्ट क्लास में प्रेजेंट होने से पहले रिवीजन कर लिया करो ताकि कुछ अच्छा हो, ठीक है। तो ध्यान रखो क्योंकि भाई पेपर इस बार का कॉर्पोरेट अकाउंट का तो हर किसी का पेपर मैं भी जानता हूँ और बच्चे भी जानते हैं, अनएक्सपेक्टेड था, क्या देना था नहीं देना था, क्या सेटअप किया, ना टेन ईयर से पेपर आया ना कहीं से पेपर आया। लेकिन टैक्स का तो आपका चलिए, और ये एक बच्चे के साथ नहीं था, कॉर्पोरेट हर बच्चे के साथ था। वो बोल रहे थे कि भाई पेपर आउट ऑफ क्या दिया, क्योंकि पहले उन्होंने नहीं, सिलेबस आउट ऑफ नहीं कह सकते, पहले से उन्होंने पेपर का पैटर्न नहीं बताया था आपको कि हम एमसीक्यू पूछेंगे, हम फाइनल अकाउंट में से पूरे वाले क्वेश्चन नहीं पूछेंगे, हम सिर्फ शॉर्ट क्वेश्चन पूछेंगे। पहले से अगर बता देते कुछ फॉर्मेट वगैरह तो बच्चा वैसे प्रिपेयर करके जाता। फाइनल अकाउंट में बच्चा क्या कर रहा है, पूरे पूरे क्वेश्चन कर रहा है, लेकिन एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन दे दिए। तो उस तरीके से चलो अब एनीवेज क्वेश्चन पे आ जाते हैं। सर तीनों के लिए इनकम डिटरमाइन करना है, तीनों के लिए। चलिए, कहता है salary income receive in India, बात ही खत्म हो गई। इनकम रिसीव इन इंडिया बात ही खत्म हो गई। जैसे इसने बोला रिसीव इन इंडिया में आगे बढ़ा ही नहीं, तीनों पे टैक्सेबल हो जाएगा ये, क्योंकि रिसीव होगा तो वो इंडियन इनकम में ही काउंट कर लेंगे उसे। आगे income from profession in India but receive Germany. Sir India की जमीन से पैसे कमा रहे हो। पहले वाले में क्या था, इंडियन कंपनी जर्मनी के अंदर था इसलिए सिर्फ वहां पे था, ठीक है ना, यहां पे इंडिया के अंदर ही है। प्रॉपर्टी इनकम इन युगांडा, ये कहां है भाई? चलो कुछ नहीं पता चल रहा तो इतना तो पता चल रहा है ना कि भारत का नहीं है, ठीक है ना। एक प्रॉपर्टी है, उससे हमें टोटल जो इनकम जनरेट हुआ था ना वो पांच लाख, पांच में से 240 रेमिटेड टू इंडिया। हुआ ऐसा कि पांच में से 240 टोटल इनकम था सर पांच लाख का, पांच लाख में से 240 हमारा इंडिया में रेमिटेड हो गया। तो सर रेमिटेड का मतलब तो सिर्फ आरओआर पे टैक्सेबल है, बाकी का जो 260 बच गया ना, मान लो रिसीव देयर, मतलब वहीं रिसीव हो गया, तो सर ये वाला इनकम तो फॉरेन इनकम बन गया। तो अब देखो ये वाला इनकम भी आरओआर पे सिर्फ लगेगा।
और ये वाला इनकम वैसे फॉरेन इनकम बन गया। फॉरेन इनकम किस पे लगता है? सिर्फ आर ओ आर पे। तो आप ध्यान से देखो कि ये टैक्सेबल जो पूरे पांच लाख है ना, सिर्फ इसके लिए होना है, इन दोनों के लिए नहीं होना। किसी को दिक्कत है क्या? आप इसको देखो, पांच लाख था, रेमिटेंस था, रेमिटेंस में मैंने बताया था आपको, पॉइंट लिखा था आपने किसके लिए टैक्सेबल होता है, सिर्फ आर ओ आर। तो चलिए रेमिटेंस के अकॉर्डिंग इसको आर ओ आर में डाल दिया। लेकिन दूसरा इनकम रिसीव ही देयर हो रहा है, तो हम क्या मान रहे हैं इसको सर? हम इसको मान के चल रहे हैं फॉरेन इनकम, और फॉरेन इनकम किसी के लिए टैक्सेबल हो चाहे ना हो, लेकिन आर ओ आर के लिए तो तय है। तो आर ओ आर में दोनों को ऐड करके लिख दीजिए या अलग अलग करके लिख दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये था हमारा third point, C point. Profit and business in Bangalore. Bangalore कहाँ है भाई? इंडिया में ही है, तो तीनों में। अब जैसे अगर मान लो यहां पे है नहीं, अगर लिखता profit from business Nagaland, India में, कुछ ऐसे कंट्री मतलब स्टेट्स जो कि हम जानते नहीं, जैसे अंडमान निकोबार, निकोबार, बहुत सारे ऐसे पार्ट्स हैं जो कि हमारा इंडिया का पार्ट है, तो ध्यान रखना कुछ चीजों को जो कि इंडिया नहीं है, लगता है कई बार इंडिया का पार्ट ही नहीं है वो। Agriculture in income in Portland, sorry Poland, Poland से इनकम रिसीव हुआ। तो सर एक तो दिक्कत यहाँ पे ये है सर, एग्रीकल्चर इनकम जो है पोलैंड से है, अब रिसीव कहाँ हुआ क्वेश्चन नहीं बोल रहा, तो आपको यहाँ पे नोट देना पड़ेगा we assume that income there, वहीं रिसीव हुआ है। अगर इनकम पोलैंड से कमाया और रिसीव भी यहीं पे हो गया तो सर फॉरेन इनकम बन गया, और फॉरेन इनकम में किसके पे टैक्सेबल होता है सिर्फ, तो आर ओ आर पे एक लाख साठ हजार, इस पे नहीं होगा। Profit from business carried on in Nepal में है बिजनेस बट कंट्रोल इंडिया, आपको पता है business setup outside India but control from India point था, तो दो पे टैक्सेबल हो जाता है, तो दो लाख बीस हजार। टोटलिंग का काम सर आप बाद में कर लीजिएगा, अपना जो भी रहता है टोटलिंग, बस टोटलिंग करना है आपको, ये बताना है। क्लियर सर? थर्ड पॉइंट में काफी बच्चों को आ सकता है डाउट, मैं दोबारा लेके चलता हूं थर्ड पॉइंट। चलिए पॉइंट नंबर थर्ड ध्यान से देखिए सर, हमारा जो पॉइंट नंबर थर्ड है प्रॉपर्टी युगांडा, युगांडा इंडिया का पार्ट नहीं है, तो एक हमारी इनकम जनरेट हुई, और इनकम हमारा युगांडा से जनरेट हुआ जो इंडिया का पार्ट नहीं है पाँच लाख। अब सर अगर ये इनकम युगांडा से जनरेट हुआ और वहीं रिसीव हो रहा है, कुछ भी क्या क्या कहता है वो देख लेते हैं। कहता है सर इसमें से कुछ इनकम तो इंडिया में लाया गया है, कुछ इनकम लाया गया, कैसे पता चला? रेमिटेंस वर्ड है, तो इसमें से 240 इंडिया में लाया गया जिसको नाम दिया हमने रेमिटेंस। 240 इंडिया में लाया गया जिसको नाम दिया रेमिटेंस। तो सर बाकी का हिस्सा नहीं लाया गया, अजम्पशन है। 260 कहाँ है? ये युगांडा में ही उसने छोड़ दिया, इस पैसे को छोड़ दिया मतलब वहीं पे रिसीव और वहीं पे है। तो एक तरीके से ये वाला इनकम 260 के बारे में सोचो, कमाया गया युगांडा में है, युगांडा में, तो ये कौन सा इनकम बन गया? और फॉरेन इनकम से सिर्फ टैक्सेबल। और रेमिटेंस जब भी होगा तो मैंने पॉइंट में लिखवाया है सिर्फ और सिर्फ टैक्सेबल, तो या तो अलग अलग पॉइंट बना के लिखिए, दोनों को जोड़ लीजिए। क्लियर है किसी को डाउट? अच्छा बच्चे कह रहे हैं अफ्रीका में है युगांडा, ठीक है। बताइए सी मैंने दोबारा बता दिया, डाउट किसी को? ठीक है। 240 क्यों नहीं आएगा एनओआर में? एनओआर में नहीं ना, मैंने सिर्फ बोला रेमिटेंस एक के लिए टैक्सेबल होगा। इसका टोटल कर लीजिएगा, 220, 260। चलिए और क्वेश्चन देखते हैं। अब कुछ लॉसेस वाले क्वेश्चन भी देखते हैं, कुछ अलग। कुछ बच्चे कह रहे थे कि सर वो वाला क्यों नहीं हुआ रेमिटेंस वाला दूसरे में, तो देखो मैंने यहाँ कहीं तो लिखा था, कहाँ लिखा, कहाँ लिखा, कहाँ लिखा, थर्ड रेमिटेंस होगा तो सिर्फ इंडिया के लिए टैक्सेबल है, बाकी के लिए नहीं है। चलिए sir, interest receive government paid how to know, चलिए ये तो पहले ही हो गया था, यहाँ लॉस वाला भी है, अभी कहाँ से होगा सारा।
किसके लिए निकालना है, ये कौन है? दो के लिए, है ना भाई। दो पीडीएफ डाले थे, इसमें से ये दूसरा पीडीएफ है। क्वेश्चन देखो, कुछ बच्चे पूछेंगे सर ऑब्जेक्टिव क्या है? मेरा पढ़ाने का ऑब्जेक्टिव है कि आपको पूरा का पूरा डिटेल में बता देना, चाहे क्वेश्चन वेदर ऑनर्स में आए हो, प्रोग्राम में आए हो, मैं सारे क्वेश्चन करा दूंगा। आपको प्रैक्टिस करो तो आपके हाथ से जब एग्जाम में क्वेश्चन आए तो कोई क्वेश्चन ऐसा ना हो कि रुक जाए। मेरा ऑब्जेक्टिव ये रहेगा। कुछ बच्चों का कह रहे हैं कि सर हम, जैसे कई बार होता है ना, जैसे मैं ऑनर्स का है प्रोग्राम वाले क्वेश्चन अगर कराऊंगा तो बच्चे सोचते हैं बड़े हल्के क्वेश्चन है, मैं तो देखूंगा भी नहीं इसको। और ऑनर्स का करा रहा हूं तो प्रोग्राम वाले बोलते हैं इतना टफ थोड़ी आएगा, मैं क्यों देखूं इसको। तो दोनों तरफ से कुछ ना कुछ मतभेद एक तरीके से। मैं सारे के सारे क्वेश्चन कराऊंगा, आपको बस देखते जाना है, ठीक है, सीखने को ही मिलेगा। कहता है the following information compute gross total income Y the assessment year 20 और 21, सॉरी 21 22। मिस्टर वाई अगर नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट हो और नॉन रेजिडेंट, यानी अगर ये एनओआर हो और एनआर हो तो इसका इनकम आप बता दें क्या होगा, ये बोल रहा है क्वेश्चन। ठीक है सर, पेंशन मिला है इसे, अगर मैं पेंशन की बात करूं, pension service rendered in India, rendered का मतलब होता है इंडिया में ही इसने काम किया, बट रिसीव इंग्लैंड। तो सर पेंशन जो इंडिया में सर्विस दिया है तो किसी ना किसी कंपनी में इंडिया में काम कर रहा होगा, हो सकता है रेलवे में काम कर रहा हो, सर्विस इंडिया में दिया। अगर आप जॉब रेलवे, रेलवे में कर रहे हो, सर्विस कहाँ दे रहे हो? इंडिया में। अगर आप काम कर रहे हो किसी पार्लियामेंट के अंदर तो आप सर्विस कहाँ दे रहे हो? इंडिया में। ऐसे ही कह रहा है पेंशन तभी तो मिलेगा जब आप इंडिया में काम कर रहे हो। तो भाई ये पैसा जो है इंडियन गवर्नमेंट से ही आ रहा है, तो आपके लिए इस हिसाब से किस पे होना चाहिए? तीनों। अब हमें तो दो का निकालना है तो अभी दो का देखना है। रेम्यूनरेशन, रेम्यूनरेशन क्या होता है सर? सैलरी होता है। कंसल्टेंसी सर्विस इन कनाडा, हमने कनाडा में कंसल्टेंसी सर्विस दिया, लेकिन कहां से दिया ये भी देखो। But half of that receive in Mumbai. अच्छा, इसका मतलब हमारा दो लाख रुपए का इनकम है, इस दो लाख रुपए में से remuneration consultancy service in Canada, मैंने कनाडा में ही सर्विस दिया है, जिसमें एक लाख रुपए तो हम रिसीव कर चुके हैं इंडिया में, और बाकी का एक लाख रुपए कनाडा में ही मेरा पड़ा हुआ है। तो सर ये वाली जो इनकम है ये तो हो गई फॉरेन इनकम, इसके लिए तो सिर्फ आर ओ आर ही रिस्पॉन्सिबल है टैक्स देने के लिए, और ये वाली हो गई इंडियन इनकम, और इंडियन इनकम तीनों के लिए, तो हम तो दो के लिए निकाल रहे हैं तो आएगा ही आएगा। तो यहां भी क्या आएगा?
क्लियर? चलिए, लॉस इनका textile business carried on in Bangladesh. Sir Bangladesh India से बाहर है, वहाँ पे था कंट्रोल फ्रॉम इंडिया, तो क्या था आपका, दो आता है लेकिन हम सिर्फ दो के लिए निकाल रहे हैं। Business situated outside India but control from India, वो वाला पॉइंट लगेगा, दो के लिए होता था लेकिन पहले वाला पॉइंट तो है ही नहीं यहाँ आर ओ आर, तो सिर्फ और सिर्फ एन ओ आर के लिए लगेगा। और मजे की बात देखो लॉस है, तो लॉस में क्या करेंगे सर, पचहत्तर हजार माइनस। कुछ बच्चे देख रहे होंगे हम एग्जाम में कैसे करेंगे, मैं तो देखो सामने जल्दी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कर पाऊँ। एग्जाम में यही सारी लाइनें आपने लिखने हैं एग्जाम के अंदर, और उसके बाद फिर इस तरीके से माइनस प्लस करना होगा, इस बात का ध्यान रखना। चलिए समझ में आया, एक इसके लिए नहीं होगा सर। फी और technical service payable by Z non resident, the tax payment related to business carried on India. तो कहने का मतलब है कोई technical fee non resident, non resident मतलब मान लेते हैं हम बिल गेट्स, जो बिल गेट्स है वो नॉन रेजिडेंट है, क्यों सर भारत आ ही नहीं रहा वो, तो नॉन रेजिडेंट है। तो fee technical service payable by Z, Z हमें इसका फीस देगा, मैंने कोई सर्विस दिया बिल गेट्स को तो वो मुझे फीस देगा, तो पेबल बाय जेड, तो जेड कौन है, नॉन रेजिडेंट है, ठीक है। The payment related to a business carried on in India, लेकिन वो बिजनेस कहाँ है, इंडिया में, मैं तो यहीं से बात कर रहा हूँ उससे, तो इसका मतलब ये इनकम कौन सा हो गया, इंडियन इनकम ही हो गया। जैसे ही इंडियन इनकम हो जाता है तो किस पे टैक्सेबल लगता है, तीनों पे। हमारे पास दो है तो हम दोनों पे लगा देंगे इसको। सर टोटल कर लीजिए इसका अब आप। सेकंड पॉइंट फिर से अभी बताते हैं, नहीं ये दस लाख है, ध्यान रखना, एक लाख है, अच्छा मैंने गलत लिख दिया, हाँ कर रहे हैं कर रहे हैं, तीन लाख माइनस कर दिया ना, चार पच्चीस। चलिए सर थर्ड पॉइंट एक बार और कह रहे हैं कि बता दीजिए, थर्ड पॉइंट मैं फिर से बता देता हूं एक बार, क्योंकि मुझे लग ही रहा था थर्ड पॉइंट में दिक्कत होगा। सर थर्ड पॉइंट क्या कहता है, थर्ड कौन सा है हमारा, लॉस वाला, अरे मैंने इसको क्यों कर दिया, चलो इसे वापस ले आते हैं। लॉस वाले की बात कर रहे हैं, कहता है loss incurred in textile business. Textile business क्या होता है? कपड़ों का, कपड़ों का जो काम होता है उसे टेक्सटाइल बिजनेस भी कहते हैं, ठीक है ना। तो टेक्सटाइल बिजनेस से हमें लॉस हो गया, एक बिजनेस था जहां से मुझे नुकसान उठाना पड़ा। मैंने सबसे पहले ही आपको बताया कि सर जो आपको टैक्स देना है ना वो देना है किस पे, अभी याद आया होगा मैंने यहाँ पे भी एक पीजीबीपी से लॉस बताया था। तो आपको टैक्सेबल जो लॉस होता है ना उसको माइनस करके टोटल इनकम पे देना होता है टैक्स। तो सेम यहाँ पे देखिए आपका देखा जाए तो एक टेक्सटाइल बिजनेस था जहां से हमें लॉस हुआ, ठीक है, और वो बिजनेस हमारा भारत के अंदर नहीं है, वो बांग्लादेश के अंदर है, तो सेटअप आउटसाइड इंडिया है वो, लेकिन हम कंट्रोल जो कर रहे हैं ना वो इंडिया से कर रहे हैं। तो ऐसे सिचुएशन में दो पे टैक्सेबल हो जाता है, तो आरओआर और एनओआर पे। तो आरओआर की तो बात ही नहीं है यहाँ पे क्योंकि पूछा ही नहीं गया, तो एनओआर पे सिर्फ मैंने इस पे टैक्सेबल करना था, लेकिन चूंकि लॉस है तो हम क्या कर देंगे उसको माइनस, ताकि टोटल इनकम एक्यूरेट निकल पाए। क्योंकि आप प्रॉफिट पे अगर सरकार को टैक्स दे सकते हो तो लॉस करके अगर आपका नुकसान हुआ है तो इनकम में से माइनस करके अपने टैक्स को बचा भी सकते हो। अब बोलता है कोई कि हम नहीं माइनस करना चाहते इस लॉस को, मत करिए, सरकार कभी मना भी नहीं करेगी, लेकिन लॉजिक यही है कि आप माइनस कर सकते हैं, ठीक है ना। Fourth point, second point, fourth point कौन सा है भाई? टेक्निकल फीस। फोर्थ पॉइंट देखिए, ये इंडिया है, ठीक है। अगर मैं फोर्थ पॉइंट की बात करूं तो एक इंडिया की बात कर लेते हैं और आप इंडिया में बैठे हो, और एक यहां मान लेते हैं यूएसए है, आपने यूएसए में किसी जेड को सर्विस दिया तो फी कौन पे करेगा? यही तो पे करेगा। आप पैसे कहां से बैठ के कमा रहे हो? इंडिया से। तो भाई ये कौन सी इनकम होगी? इंडियन। तो इसलिए तीनों टैक्सेबल देगा क्योंकि ये इंडियन इनकम है सर, तो तीनों टैक्सेबल देगा, हमने दोनों में डाल दिया ये। पॉइंट नंबर टू आपका रेम्यूनरेशन था, कंसल्टेंसी फी, तो इसके अंदर क्या बताया सर? दो लाख की टोटल इनकम जिसके अंदर आपने एक लाख रिसीव कर लिया, तो रिसीव करते ही सर इंडियन इनकम बन गया, सब सबको देना होगा। और एक लाख के बारे में क्वेश्चन साइलेंट है तो हम इसे एफआई का मतलब फॉरेन इनकम मान रहे हैं, तो फॉरेन इनकम सिर्फ और सिर्फ आरओआर देता है, इसलिए यहाँ पे एक लाख पे टैक्सेबल हो गया और दूसरे वाले पे टैक्सेबल, ये एक लाख दोनों पे टैक्सेबल होगा, क्योंकि इसका पता है एक्चुअल होता कैसे, अगर मेरा होता आरओआर, अगर मेरे पास सिनेरियो होता, मैं आपको दिखा देता हूं, अगर आपका होता कुछ ऐसा आरओआर नीचे कर देते हैं थोड़ा। अगर कुछ ऐसा होता R O R, N O R और एन आर, तो पता है क्या होता है, जो एक लाख रुपए रिसीव किया है ना, यहाँ भी जाता है, यहाँ भी जाता है, यहाँ भी जाता है, तीनों पे। और जो एक लाख रुपए फॉरेन इनकम है ना, वो सिर्फ यहीं जाता और यहाँ यहाँ नहीं जाता। तो ये वाला तो एग्जामिनर ने हमसे पूछा ही नहीं है सर, इसको तो साइड कर दो, पूछा ये है तो इसलिए देखो एक एक लाख दोनों पे आया है सिर्फ, ठीक है। यूनिट आप कह लो टू, यूनिट टू है एक तरीके से ये। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। यूनिट टू नहीं आया, चलिए इसमें तो बहुत सारे लॉस हैं, चलिए इसको तो अभी इसके बाद करेंगे। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, ये वाला बाद में करेंगे हम। चलिए ये करते हैं, तीनों के लिए निकालना है यहाँ भी।
चलिए सर तीनों के लिए देखते हैं। कहता है from the following information compute gross total income. आपको क्या करना है, ग्रॉस टोटल इनकम कंप्यूट करना है। तो जो हम ये निकालते हैं ना जनरली, इसको हम ग्रॉस टोटल इनकम का ही नाम देते हैं, जीटीआई, ग्रॉस टोटल इनकम ही बोलते हैं। कंप्यूट करना है ग्रॉस टोटल इनकम, कंप्यूट का मतलब टोटल करिए। इनकम मिस्टर बी का असेसमेंट ईयर दे रखा है, नीचे कहता है ये अगर ऑर्डिनरी रेजिडेंट हो, नॉन ऑर्डिनरी हो और नॉन रेजिडेंस हो, अगर ये आर ओ आर हो, एन ओ आर हो और एन आर हो, तो तीनों सिचुएशन में बताना है सर। कहता है salary for service rendered in Canada but receive in, तो सर रिसीव हो गया तो, तो आपका स्टेटस कुछ भी हो, इंडियन इनकम बन गया ये रिसीव होते ही। रेमिटेंस और रिसीव में फर्क था, बताया था, जब रिसीव हो गया तो टैक्स तो देना ही पड़ेगा, सिंपल सी बात। कौन देगा? तीनों ही देगा। Loss from business Sri Lanka, control from India से कंट्रोल हो रहा है, तो दो को देना पड़ेगा, एक लाख यहां से माइनस करिए, एक लाख यहां से माइनस करिए। रॉयल्टी रिसीव फ्रॉम टेक्निकल, अब नो how, नो how का मतलब पता है क्या होता है? गुडविल। हम गुडविल को ही नो how बोल देते हैं कई बार, ठीक है ना, ध्यान रखना, इंटेंजिबल एसेट्स का पार्ट होता है ये। आगे जब हम कैपिटल गेन करेंगे ना तो वहां पे इसका कैलकुलेशन आएगा, क्योंकि टैक्स के अंदर सबसे बड़ी दिक्कत पता है क्या, हर एक जगह पे वो वो पॉइंट्स डाले हुए हैं या उस पॉइंट का थोड़ा सा लिंक होता है जो कोई हमने पढ़ा ही नहीं अभी। तो अगर मैं यहाँ नो how explain करूँ तो पूरा कैपिटल गेन अच्छे से मुझे एक्सप्लेन करना पड़ेगा। मैं बोलूँ कि ये सर माइनस क्यों हो रहा है तो पूरा सेटअप एक्सप्लेन करना पड़ेगा। मैं बोलूँ कि सैलरी में से पचास हज़ार का डिडक्शन माइनस होता है तो पूरा सैलरी मुझे एक्सप्लेन करना पड़ेगा। मैं बोलूँ हाउस प्रॉपर्टी में से थर्टी परसेंट का, ट्वेंटी फोर ए होता है डिडक्शन माइनस, तो वो एक्सप्लेन। तो ये वाला चैप्टर थोड़ा सा ऐसा ही रहेगा, हम कुछ चीज़ों को बस मैंने बोला और आपको ये मानना पड़ेगा कि जी ऐसा होता है। लेकिन जैसे जैसे हम पांचों हेड कंप्लीट करेंगे ना, तब मैं फिर से कनेक्ट करवा दूंगा कि देखो वहां पे बोला था और यहाँ पे ये इसलिए बोला था, ठीक है ना। तो कुछ इसके अंदर स्टार्टिंग में तो मेरे लिए लिमिटेशन ही मान के चलो। कहता है कि इसके अंदर royalty receive technical know how use by mister X non resident in business carried out India, business carried out India but receive in London. तो बिजनेस कैरिड कहाँ है? इंडिया में। तो बस सारी बातें टेंशन ही खत्म हो गई भाई, इंडिया में बिजनेस है तो तीन लाख। फिर से पढ़ के बता दूं, कहता है कि रॉयल्टी इनकम है भाई, कोई इनकम है ये मान लो। रॉयल्टी क्या होता है, बेसिकली रेंट से इनकम आता है, और या फिर आपने कुछ ऐसा काम किया है जिसकी वजह से आपका कोई इनकम जनरेट हो जाता है। For technical know how use by mister X, mister X किसी ने यूज किया, वो नॉन रेजिडेंट है, तो कहानी वही हो गया जैसे मैंने वो बिल गेट्स वाला बोला था। और in a business carried out India, तो एक पर्सन था एक्स, उसने बोला कि भैया इस इनकम को जो आपका रॉयल्टी है वो मैं हिंदुस्तान के अंदर इस्तेमाल करके इसे बिजनेस करूंगा और फिर पैसा कमाऊंगा। तो बिजनेस तो इंडिया में ही चल रहा है एक तरीके से, इसलिए किस पे टैक्सेबल हो गया ये, तीनों के ऊपर टैक्सेबल हो गया। रिसीव लंदन में हो रहा है, क्या फर्क पड़ता है, सोर्स तो इंडिया से है ना। Income from agriculture portion in Sikkim, कहां है ये, इंडिया का ही पार्ट है, तो income tax किसी एग्रीकल्चर इनकम पे कभी भी टैक्सेबल नहीं होता अगर भारत की जमीन से कमाया हुआ हो तो। ठीक है, नाम देखो थोड़ा सा, सिक्किम कुछ बच्चे सोच सकते हैं बाहर है, चाइना में है, कुछ सोच सकते हैं। Interest on bank deposit in Sri Lanka subsequently remitted to India, सिर्फ आर ओ आर के लिए टैक्सेबल होगा, बस खत्म। आप टोटल इनकम कर देंगे, जीटीआई आ जाएगा। पता है क्वेश्चन में ना, पता है क्वेश्चन में कई बार हमें ना अजम्पशन लेना पड़ता है, कुछ बातें जैसे नहीं बताता, जैसे मैंने बोला कि एग्रीकल्चर इन पोलैंड, तो आपको पता ही नहीं चल रहा सर पैसा रिसीव कहाँ गया, एग्जामिनर ने क्लियरिटी नहीं दिया, तो उन सभी के लिए आपको income tax के अंदर नोट क्लियरिफिकेशन देना पड़ेगा पेपर के अंदर। अगर आपने नोट दिया, क्लेरिफिकेशन दिया, अब इसके अंदर नोट या क्लेरिफिकेशन या कुछ भी, एकदम लॉ की लैंग्वेज नहीं, अपनी साधारण लैंग्वेज में जो यूज़ करते हो, इंग्लिश के अंदर जो टर्म्स यूज़ कर रहे हो वैसे लिख के आइए, बिना सेक्शन के फुल मार्क्स मिलेंगे, मार्क्स डिडक्ट नहीं हो सकते। काफ़ी सारे लोग ऐसे बोलते हैं भाई income tax एक लॉ का सब्जेक्ट है या लॉ भी एक लॉ का सब्जेक्ट है, लॉ के अंदर तो सर एकदम लॉ की लैंग्वेज लिखनी है आपको, डिटो इसी तरीके से लैंग्वेज लिखनी है। हाँ, कुछ एक मेन वर्ड्स हैं, जैसे कि मैं अगर आ, कुछ वर्ड्स आए भी थे यहाँ असेसमेंट ईयर, प्रीवियस ईयर, कुछ और या ऐसा वर्ड आता है कंप्यूटेशन, ये सारे शब्द को तो इस्तेमाल करना है, बाकी कंटेंट आप अपने लैंग्वेज में लिखिए, लेकिन सही। कुछ बच्चे अपने लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा लिख देते हैं और वो एक्यूरेट नहीं लिखते, इधर उधर की बातें लिखते हैं। एक्यूरेट एग्जामिनर बोलता है भैया चाहे दस नंबर का क्वेश्चन है, पांच नंबर का, पन्ने मत भरिए, आप टू द पॉइंट जो पूछा है उसका जवाब दीजिए, आपको फुल मार्क्स मिलेगा। कहीं भी ये नहीं बोला हुआ एग्जामिनर ने आपको सेक्शन कोट करना है, कहीं नहीं बोला हुआ कि असेसमेंट ईयर का जो डेफिनेशन सेक्शन में लिखा हुआ है बिल्कुल टू द पॉइंट लिखना है, अपने लैंग्वेज में आप समझा सकते हैं उसको।
ट्यूटर वीडियो डिसेबल आ रहा है, अभी कोई एरर आ रहा होगा देखना। आपको विजुअल है ना इल्मा, आपको विजुअल है, कोई दिक्कत आ रहा होगा ट्यूटर वीडियो डिसेबल का, मैं देख लूँगा क्या इशू आ रहा है, एक दो दिन से आ रहा है। अब मैं एक बार डाउट भी देख लूँ बच्चों के, बहुत सारे बच्चों ने शायद कुछ कुछ कमेंट भी किया है। पॉइंट नंबर फोर, जतिन ने कहा है सर अगर कोई फॉरेन में इनकम अर्न कर रहा है और इंडिया में रिसीव कर रहा है तो क्या इंडिया और फॉरेन इनकम दोनों गवर्नमेंट को टैक्स देगा? नहीं, अगर इंडिया में रिसीव कर रहा है ना तो इंडियन गवर्नमेंट ही टैक्स लेगा, फॉरेन इनकम उसको वेव कर देगा, वो डबल टैक्सेशन में चला जाएगा। अभी इंडिया के हिसाब से तो हमें सीखना है जतिन के देना पड़ेगा इंडिया में टैक्स। तो सर ये कौन सा यूनिट है? ये आपका दूसरा चैप्टर है बेसिकली। जतिन सर आज फिनिश, यस आज मेरी कोशिश तो यही है, देखो काफ़ी सारे क्वेश्चन कर लिए सिंपल सिंपल, थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन देख के फिर करेंगे फिनिश। थोड़ा इसके आंसर में एक बार करेक्शन, इसमें नहीं जो बुक में गिवन था उसके आंसर में करेक्शन कर लीजिएगा। यहाँ पे देखेंगे ना तो सैलरी इनकम यहाँ पे नहीं लिखा गया, यहाँ पे होना चाहिए, ये पाँच लाख होगा, ये थोड़ा सा करेक्शन लगना था इसमें, ठीक है। और देखते हैं सर कोई क्वेश्चन, बिल्कुल ये क्वेश्चन करते हैं, चलिए आपको देते हैं ये करने के लिए, और टाइम रहेगा सिर्फ और सिर्फ आपने सिर्फ आंसर में जानना चाहता हूँ, पूरा नहीं करना आपने, मतलब कि बताना है किसका क्या इनकम है।
ये रहा आपके सामने क्वेश्चन, आपको करना है बिना देखे ईमानदारी के साथ। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, मैं पढ़ देता हूं, ठीक है। क्वेश्चन कहता है mister N is a non ordinary resident, NR है ये, सॉरी एनओआर है ये, इंडिया असेसमेंट ईयर 21-22, he is the furnish the following particular of income for the previous year 20। तो सर एनओआर के लिए इनकम निकाल के बता दीजिए, जल्दी बताइए, देखते हैं सबसे तेज कौन आंसर देता है। आप पूरा वर्डिंग नहीं लिखिए, एटलीस्ट कैलकुलेशन करके बताइए कौन सा इनकम किसके लिए होगा। पहला है income earn in Bangladesh but receive in India. इसके अंदर एक पॉइंट बच्चों को हो सकता है कि sir sale consideration receive in Nepal, sale consideration क्या होता है ये डाउट हो सकता है, तो मैं बता दूं कैपिटल गेन का मतलब था जमीन वमीन बेच के पैसा मिला ना, तो जो पैसा मिलता है ना जमीन बेच के उसको बोलते हैं सेल कंसिडरेशन, ठीक है ना। आपने एक कैपिटल गेन इंडिया का पुणे में एक घर था उसे बेच दिया और नेपाल में पैसे रिसीव कर लिए, हिंदी ट्रांसलेशन ये है, आप करिए आप देखते हैं कुछ बच्चों का आंसर आ गया। हाँ मैं अभी बता दूंगा, बता दूंगा, अभी दिया। देखते हैं, अभी देखते हैं, बताते हैं। कुछ बच्चों का 690, कुछ बच्चों का 590। अभी चेक कर लेते हैं।
करें चेक जी, इसको एक बार देखिए, जिस जिसने जो आंसर निकाला अपने आंसर को वेरीफाई करना है आपको। कहता है income earn in Bangladesh receive in India, receive हो गया तो ये एनओआर है तो कोई बात नहीं, 440 पे टैक्स देगा। कहता है capital gain in Pune, Pune Bharat से पैसा कमाया जा रहा है तो टैक्स देगा। कहता है salary receive Bangladesh rendering service in Kolkata, भाई कोलकाता से पैसा कमा रहा है ये तो टैक्स देगा। Agriculture income from Sri Lanka, Sri Lanka से है, रिसीव भी वहीं पे है, मैं हम मैं ये अजम्पशन ले रहा हूँ रिसीव देयर है वहीं हुआ तो ये नहीं देगा। जिसने रिसीव इंडिया मांगा तो देगा। Profit business carried in Pakistan but control from India, India में कंट्रोल हो रहा है, out of which 50,000 receive in India. इस पॉइंट को मैं एक्सप्लेन कर दूं भी, 1.5 लाख था, कंट्रोल बाहर से था, 50,000 बोल रहा है कि इंडिया में रिसीव हो गया, सर ये तो तीनों देगा, बचा 1 लाख पे दोनों देगा, यानी इस पे आर ओ आर देगा और एन ओ आर देगा, क्योंकि ये पार्ट हो गया कंट्रोल सिचुएटेड आउटसाइड इंडिया, ये रिसीव हो गया तो इस पे तीनों देगा, तो अल्टीमेटली आर ओ आर के लिए निकाला जाए तो पूरा 1.5 लाख आ जाएगा। हाँ वही तो मैं कह रहा हूँ, एन ओ आर दे तो रहा है, ठीक है। अब देखो 690 मैंने लिखा है। अब जो बच्चे अजम्पशन ले रहे हैं कि जो हमारा एक कौन सा इनकम था एग्रीकल्चर, श्रीलंका वाला पैसा भारत में रिसीव हो गया होगा, जो ये अजम्पशन ले रहा है उसका 790, और जो अजम्पशन ले रहा है कि पैसा भारत में आया ही नहीं वो 690, तो दोनों का आंसर पाँच फाइव नाइन्टी वाले बच्चे तो गलत है भाई। वैसे ऐसे सिचुएशन में ना आप कंफ्यूज मत हो, मैं एक स्टेट बता देता हूँ। जब आपको पता नहीं चला ना पैसे इंडिया में आया नहीं आया तो मान लो वहीं रिसीव हुआ है, इस हिसाब से आपने आंसर देना है। लास्ट वाले पॉइंट में क्या कह रहा है कि प्रॉफिट बिजनेस कैरिड पाकिस्तान, भाई पाकिस्तान के अंदर बिजनेस कर रहे हो जो कि बहुत डेंजरस है, बट कंट्रोल फ्रॉम इंडिया, लेकिन कंट्रोल इंडिया से कर रहे हो फिर भी, ऐसा कोई बिजनेस अब ऐसे हम करते नहीं है जनरली, अगर ऐसा कोई काम हो तो फिर out of which 50,000 receive India. Question में एग्जामिनर क्या कंफ्यूज करना चाह रहा है, सर 50,000 इंडिया में रिसीव हुए तो 50,000 को तो रिसीव के हिसाब से सोच लो और बाकी के 1 लाख को कंट्रोल के हिसाब से सोच लो। कंट्रोल तो वैसे पूरा 1.5 लाख ही है, या तो पूरे 1.5 लाख को कंट्रोल के हिसाब से सोचते भी हो ना तो 2 पे टैक्सेबल लग जाता है, तो आप उसी के हिसाब से सीधा 1.5 लाख कर दो। कुछ बच्चे कंफ्यूज हो रहे हैं सर 50,000 रुपए रिसीव इसका क्या, तो इसको दो हिस्से में बांट दो, 50 को रिसीव के हिसाब से सोच लो और बाकी एक को कंट्रोल के हिसाब से सोच लो, ठीक है ना, वो डिपेंड करता है।
सर फिफ्थ कंडीशन में फिफ्थ कौन सा है? नहीं फॉरेन इनकम नहीं है ना, कंट्रोल इंडिया से हो रहा है, रिसीव देयर है, लेकिन मैंने बताया था सक्षम के इंडिया से कंट्रोल होगा तो उसका कंडीशन अलग रहता है। अभी भेज देंगे। हाँ जी, एक और क्वेश्चन करें, बच्चे कह रहे हैं टाइम हो गया है। चलिए अगली क्लास के अंदर देखो मेरे पास कितने क्वेश्चन रह गया, चेक कर लेता हूँ एक बार। आपके वैसे पीडीएफ में ये सेंड कर दूंगा और बाकी बच्चों को मैंने सेंड कर दिया है जो बच्चे देखो क्वेश्चन नंबर मैं एक बार एक समझ लो। क्वेश्चन नंबर वन कल मैंने थोड़ा बता दिया था, 190 ये वाला करना है, नहीं होगा जो क्वेश्चन आते ही आप डाउट बता दोगे कमेंट में। सर क्वेश्चन नंबर टू मैंने करवा दिया है ये। क्वेश्चन नंबर थ्री ये नहीं करना है क्योंकि इसमें long term short term capital gain है, ये अभी नहीं करना फिलहाल के लिए। क्वेश्चन नंबर थ्री मैं पहले बता देता हूँ क्योंकि इसमें सेटअप होने के कंडीशन कुछ अलग है। क्वेश्चन नंबर फोर भी नहीं करना, ये थोड़ा सा रॉयल्टी एट, आ, क्यू क्यू कौन सा ये रॉयल्टी है ना, तो क्यू क्यू बी हमारा सेक्शन है उससे रिलेटेड है, इसको भी नहीं करना फोर्थ को अभी। अब नहीं करने का मतलब ऐसा नहीं है कि हम करेंगे, लेकिन जब इस सेक्शन से कोऑर्डिनेट हो जाएगा ना, रॉयल्टी क्यू क्यू बी है और आर आर बी करके हमारे बुक के अंदर सबसे लास्ट में आता है, वो तब करेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव करना है आपने, क्वेश्चन नंबर सिक्स भी आपने करना है। नहीं फिर परेशानी को क्या फायदा, मैं पहले बताया था सर। सिक्स में ना सिर्फ आप इनकम इनकम निकाल लेना, ये टैक्स कंप्यूटेशन अगर निकालना चाहते हो तो ओल्ड रिज्यूम मैंने बता रखा है। देखो यहाँ पे दो रिज्यूम है, ओल्ड रिज्यूम और न्यू रिज्यूम। न्यू रिज्यूम अभी करवाए नहीं, सैलरी के साथ करेंगे तो ओल्ड रिज्यूम में आप कर सकते हो, उसका कंप्यूटेशन भी तैयार।
सेवन भी करना है, एट्थ ये भी करना है, नाइन टेन भी करना है। अब एक चीज ध्यान देना, एक चीज ध्यान देना, मैं कुछ बच्चे आंसर देख के कंफ्यूज ना हो जाए इसलिए मैं बता देता हूं अभी। सैलरी इनकम में जो हमारा नया सेक्शन आया सिक्सटीन वन ए, उसमें डिडक्शन है, मैं थोड़ा बता देता हूँ फिफ्टी थाउजेंड का।